sponsored by Olivia Laminits हैदराबाद के हमारे दोस्तों आज हम लोएं हैदराबाद सिटी पुलीस की तरफ से गांधी हॉस्पिटल में जो पुलीस ओफिसर्स 24 आवर्स ड्यूटी कर रहे हैं उनसे बातचीत की, उनसे मीटिंग की सबसे पहले तो गांधी हॉस्पिटल के सभी मेडिकल स्टाफ, डॉक्टर्स, नर्सेज, सैनिटरी वर्कर्स, टेक्नीशन्स जो हमारे भाई बहन वहाँ फ्रंट लाइन वारियर्स के तरह से काम कर रहे हैं उन सब को तहे दिल से शुक्री आदा करता हूं, सलूट करता हूं सिटी पुलीस के तरफ से उनके साथ हमारे सिटी पुलीस के जो आफिसर्स काम कर रहे हैं, उन सभी को भी मैं सलूट करता हूं आज जिन आफिसर से हमारी बात चीत हुई, एसीपी गोपालपुरम जो की ओवरॉल इंचार्ज थे आज, उन्होंने पुरी डिटेल में बताई कि वहाँ पुलीस डिपार्टमेंट के तरफ से हर समय, हर विंग को, हर ब्रांच को सेफ्टी सिक्यूरिटी और कॉर्डिनेशन में मदद मिल रहा है एसीपी श्री निवास, एसीपी हरी कृष्णा और लगभग 30 सब इंस्पेक्टर हर शिफ्ट में काम कर रहे हैं हम लोग जहां तक बाहर के लोगों का सवाल है, एटेंडेंस को, हेलपर्स को बाहर ही रोक रहे हैं जिसमें की अंदर ज्यादा भीड़ नहो, सारी बिल्डिंग में जो एड्मिशन होती है, जो वहाँ एंबुलेंस का रश होता है उसके लिए हम लोगों ने एक क्विक रियक्शन टीम अलग से बनाया है जो में बिल्डिंग है गांधी होस्पिटल का, उसके पूरे साथ फ्लोर में, हर फ्लोर में हमारे एक-एक सब इंस्पेक्टर्स ड्यूटी पर है गांधी होस्पिटल का जो मौर्चुरी है, वहाँ भी दोनों मौर्चुरी में, कोवीड मौर्चुरी और नौन कोवीड जनरल मौर्चुरी में, हमारे सब इंस्पेक्टर्स, कॉंस्टिबल ऑफिसर्स के साथ ड्यूटी कर रहे हैं वहाँ अलग से हम लोगों ने पुलीस के लिए एक टेंट भी लगाया है सेवा भारती और्गनाइजेशन से हम लोग कॉडिनेट कर रहे हैं मेडिकल कॉलेज के लोगों से हम लोगों ने रिक्वेस्ट किया और उन्होंने हमें इजाज़त दी कि हमारे ऑफिसर्स को वहाँ का रेस्ट रूम यूज़ करने को मिले असिस्टेंट कमिशनर ऑफ पुलीस डिटेक्टिव डिपार्टमेंट के स्रीनिवास राओ वो आज में गेट पर ड्यूटी कर रहे थे और उनके साथ डिटेक्टिव इंस्पेक्टर महाकाली पुरुशोत्तम वो भी गेट पर थे और एटेंडर से बात कर रहे थे उनको समझा रहे थे कि उन लोगों का अंदर जाना उचित नहीं है जो में बिल्डिंग है वहाँ पे आज हमारे इंस्पेक्टर मुरली और उनके साथ सेवन सब इंस्पेक्टर जो हर फ्लोर पर हैं ड्यूटी कर रहे हैं जो एमर्जेंसी बिल्डिंग है वहाँ पे हमारे इंस्पेक्टर थिमप्पा तैनात हैं और उनके साथ इंस्पेक्टर रविंदर जो की गांधी स्टैचू और नेबरिंग एरिया में एंबुलेंस मुव्मेंट को कॉडिनेट कर रहे हैं जो मॉर्चरीज में डेट बॉडी हैं उनका कॉडिनेशन अर्ली मॉर्निंग जो फैमिली मेंबर्स की भीड रहती है डेट बॉडी को कलिट करने के लिए उसका कॉडिनेशन हर डिस्टिक के स्पेशल ब्रांच लोकल पुलीस को जो हमारी डेट बॉडी डिस्पोजल टीम के हेड है माधी पार्टी स्रीनिवास एडिशनल डी सीपी हमारे असिस्टेंट कमिशनर ऑफ पुलीस सीचेस में हरी कृष्णा है जिनकी ड्यूटी तीन बजे से लेके रात कोई 11 बजे तक है उनसे भी बातशीत हुई हमारे में गेट पर इंस्पेक्टर बाल गंगी रेड़ी है जो सुबह 7 बजे जिस समय हेवी रश रहता है गंगी हॉस्पिटल के में गेट पे हैं और उनके आसपास के 9 पॉइंट को कवर करते हैं उनके अंडर में लगवग 22 टीम्स पुलीस ऑफसर की टीम है डिटेक्टिव इंस्पेक्टर बोहिन पली के अकरम बाबा 20 कॉंस्टेबल ऑफिसर के साथ एंबुलेंस मुवमेंट द जी जो हमारे डिटेक्टिव इंस्पेक्टर कार खाना के हैं उन्होंने रात को गांधी में गांधी हॉस्पिटल के में गेट पर ड्यूटी की उनके साथ इंस्पेक्टर वेंकर ट्रेडी इंस्पेक्टर रमेश कुमार ये लोग सब पूरे आठ फ्लोर्स पर घूम कर हर ज डिेक्टिव इंस्पेक्टर थिमपपा जो कि तुकाराम गेट के है, पुली स्टेशन के है। डिटेक्टिव इंस्पेक्टर थिमपपा सारी बिल्डिंग के इंचार्च है, जहां लगभग 180 के लगभग बेढ है। और साथ में वो क्यू सिस्टम भी देखते हैं और अटेंडर्स का से भी कॉडिनेट करते हैं जो पेशेंट का एड्मिशन होता है और साथ में डॉक्टर्स और नर्से से बाचीत भी करते रहते हैं। सिटी सिक्यूरिटी विंग के हमारे इंस्पेक्टर आफिसर मुरलीधर हैं वो मेंन बिल्डिंग के इंचार्ज हैं जिनके साथ पूरे सेवन फ्लोर्स की सिक्यूरिटी की जिम्मेवारी हैं। चिलकल गुडा के हमारे इंस्पेक्टर नरेश जिन्होंने एक बहुत अच्छा वाटसैप गुरूप बना कर रखा है जिसमें कि सभी पेशेंट के रेलेटिव और अटेंडर्स उनसे कॉडिनेट करते रहते हैं और उनको जानकारी भी मिलती रहती है डिटेक्टिव इंस्पेक्टर चिलकल गुडा संजय जिनके काम की जितनी भी तारीफ की जाये वो कम है वो टोटल 900 से जादा जो इन पेशेंट हैं उन सभी के अटेंडर से बात करते रहते हैं और ये वाटसेप ग्रूप से वो सारी बिल्डिंग, इंटेंसिफ केर यूनिट, वेंटिलेटर, बेड़, हर जगा की जानकारी कहां क्या हो रहा है लोगों को बताते रहते हैं वो जो सीनियर एसिडेंट डॉक्टर्स हैं, जो पीजी डॉक्टर्स हैं, उन से भी टच में रहते हैं, जो फोर्थ क्लास के इंपलॉईज हैं, उन से टच में रहते हैं और जो नर्सेज हैं, लगवग 600 से जादा नर्सेज हैं, सबसे कॉडिनेट करते रहते हैं इनकी एक और तारीफ की बात है कि जो लोग खास करके ऐसे पेशंट है जो प्रेगनिंट लेडी हैं जिनके साथ एक एटेंडर की जरूरत बहुत है उनको भी यह लोग कॉडिनेट करते हैं तो इसके साथ साथ ये भी हम सबको बताते हैं कि किसी भी हाल में पुलीस के तरफ से NOC की जरूरत नहीं है ये मैं सबको बताना चाहता हूँ सभी पबलिक को कि NOC की जरूरत पुलीस के तरफ से नहीं है कोई भी पुलीस आफिसर NOC का डिमांड नहीं करेंगे कोई भी दूसरी एजंसी भी पुलिस N.O.C. का डिमांड नहीं करेंगे तो ये आज मैं सोचा कि गांधी हॉस्पिटल में जो इंतिजामात हो रहे हैं हमारे सिटी पुलिस के तरफ से उसके बारे में मैं आप लोगों से थोड़ी जानकारी शेयर करूँ ये चैलेंजिंग सिटुएशन है हर चीज बिलकुल परफेक्ट नहीं हो सकता है कहीं उनीस बीस कहीं उपर नीचे जरूर होगा उस गलतियों को आप लोग माफ करें हम लोग सब मिलकर इस क्राइसिस से लड़ रहे हैं और हम लोग को जीतना है सब लोग मिलकर जीतना है किसी की शिकायत करने से फायदा नहीं होगा हम लोग मिलकर बहतर से बहतर काम करें और साथ में प्रेयर प्रार्तना और दूआ भी करते रहे हैं शुक्रिया अंजिनी कुमार कमिशनर आफ पुलीस हैद्रबाद दो साल तक एज किया हुआ बास्मती राइस उपलप्त सभी त्योहरों और शादियों की शान बढ़ा देर चार मीनार की फेमस बिर्यानी के लिए सभी की जुबान पर एक ही नाम अनपूर्णा बास्मती हाउस हिंदुस्तान की सबसे चुनिंदा प्रैंड मैभूग मैंशन मलक पेटर हैडराबाद सेल नमबर 9182935630